नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सभी प्रसन्न एवं स्वस्थ होंगे। Brain Tumour के बारे में लोगों के मन में बहुत सारी गलतफहमियां हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि सिर के ऊपर निकलने वाली कोई भी गांठ Brain Tumour है, और इतना ही नहीं, बहुत सारे लोगों को तो ये लगता है कि सिर और ब्रेन एक ही चीज़ है, जबकि ब्रेन सिर के स्कल के भीतर का वह स्ट्रक्चर है जिसे हम मस्तिष्क कहते हैं, जो हमारे सारे शरीर को नियंत्रित करता है। और यही कारण है कि ये भेद पता नहीं होने की वजह से बहुत सारे लोगों को लगता है कि सिर के ऊपर निकलने वाली कोई भी गांठ Brain Tumour है, जबकि ऐसी बात नहीं होती है। अधिकांश केसेस में जो सिर के ऊपर गांठें निकलती हैं वो या तो स्किन से निकलती हैं या फिर स्किन के नीचे की टिश्यूज से या कुछ ग्लैंड्स के ब्लॉक होने की वजह से, और कभी-कभी स्कल के बोन के गांठ बनने की वजह से। इसलिए अगर आपके सिर के ऊपर कोई गांठ निकले तो आप घबराएं बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अधिकांश केसेस में ये Brain Tumour होते ही नहीं हैं और ये जो भी गांठें होती हैं वो अधिकांशतः छोटी मोटी सर्जरी से ही ठीक हो जाती हैं और बहुत रेयर स्थिति में ही ये भीतर की ओर ब्रेन की तरफ एनक्रोच करती हैं। अधिकतर लोगों में इन गांठों की तीन वजहें होती हैं। एक तो है लाइपोमा, दूसरा है सीबेसियस सिस्ट और तीसरा है ऑस्टियोमा। जो लाइपोमा होता है वो चर्बी के डिपोजिशन की वजह से होता है और ये गांठ भी प्रायः एक साइज की बनी रहती है बहुत लंबे समय तक और बहुत धीरे धीरे बढ़ती है। कभी कभार किसी किसी को थोड़ा बहुत दर्द होता है और कभी ये अगर फोरहेड में हो जाए तो थोड़ा सा डिसफिगरिंग लगता है, कॉस्मेटिकली अच्छा नहीं होता, इस वजह से लोग इसे निकालना चाहते हैं। अदरवाइज़ ये यूजुअली कोई प्रॉब्लम नहीं करता है और इसलिए अगर बालों के अंदर छिपा हुआ है कहीं पर तो बहुत बार की ट्रीटमेंट की आवश्यकता भी नहीं होती है। और सीबेसियस सिस्ट जो होता है वो हमारे तैल ग्रंथि जो सीबेसियस ग्लैंड कहलाती है उसके किसी डक्ट के या पोर के ब्लॉक होने की वजह से होता है, जिसकी वजह से अंदर में सिक्रेशन इकट्ठा होता चला जाता है और वो ग्रंथि फूलने लगती है और एक गांठ का रूप ले लेती है। कभी-कभी इसके अंदर कैल्शियम जमा हो जाता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी हार्ड भी हो जाता है और ऐसा लगने लगता है जैसे कि बोन से निकला हुआ ट्यूमर हो। इन लाइपोमा और सीबेसियस सिस्ट का इलाज बहुत ही आसान होता है। अधिकांश केसेस में सर्जिकल एक्सीजन से ये जड़ से ख़त्म हो जाते हैं। कभी कभार ही इनका रिकरेंस होता है, अदरवाइज ये हमेशा हमेशा के लिए एक बार की सर्जरी से ठीक हो जाते हैं। अच्छा, एक बात और कि ये जो सीबेसियस ग्लैंड है और लाइपोमा है उसे आप जब आप मूव करेंगे तो आप हड्डी से अलग फील कर सकते हैं मूव करने पर, जबकि बोन से निकलने वाला ट्यूमर हड्डी से अटैच्ड होगा, उसे आप मूव नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से आप भेद कर सकते हैं कि ये सीबेसियस ग्लैंड या लाइपोमा है या फिर ऑस्टियोमा है या बोन से निकलने वाला कोई ट्यूमर है। तो इस वीडियो को बनाने का कुल मकसद मेरा ये था कि आप छोटी मोटी गांठों के सिर पर निकलने पर घबराएं नहीं, क्योंकि आपकी घबराहट दूसरे बीमारियों का कारण बन सकती है। तो जब भी कोई गांठ सिर के ऊपर निकले तो आप किसी डॉक्टर के पास जाएं, न्यूरोसर्जन के पास या फिर जनरल सर्जन के पास या neurologist के पास भी आप जा सकते हैं, जो आपको बता सकते हैं कि ये किस प्रकार का ट्यूमर है या सिंपल गांठ है। और ज़्यादातर केस में सिंपल एफ एन ए सी नाम के टेस्ट से पता चल जाता है कि ये किस प्रकार की गांठ है या ट्यूमर है।
तो ये थोड़ी सी जानकारी मैंने आपके साथ में शेयर की, उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने मित्रजनों को शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि समय-समय पर आपको ऐसे वीडियो और मिल सकें। इसके साथ ही मैं चाहूँगा कि अगर आपको कोई और वीडियो देखना हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें। इसके साथ ही मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ये भी बताएं कि क्या इस वीडियो के पहले आप भी समझते थे कि सिर के ऊपर निकलने वाला हर ट्यूमर Brain Tumor ही है। बहुत बहुत धन्यवाद।